Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, agriculture static MCQs का फिफ्थ लेक्चर है ये एंड एज यूजुअल कुछ इंपॉर्टेंट MCQs इसके अंदर डिस्कस करेंगे। जो भी एग्रीकल्चर बेस्ड एग्जाम है सबके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्टैटिक क्वेश्चंस हैं, तो ये ऐसा नहीं है कि आज वीडियो डला है तो ये छः महीने बाद अगर कोई पेपर है तो उसका काम का नहीं है। ये डलते रहेंगे लेक्चर्स और ये सारे लेक्चर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे। स्पेसिफिकली ibps AFO के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो सोना है, ठीक है। तो लेक्चर फाइव के साथ शुरुआत करेंगे and before going into that 2000 plus non video MCQ course, इसके अंदर और भी MCQs मैं कंटिन्यूसली ऐड कर रहा हूँ। ओके, 2000 से ऊपर हो चुके हैं MCQs and continuously daily basis के ऊपर अब MCQs इसके अंदर और भी ऐड हो रहे हैं। तो ये तीन सौ रुपये में आपको कोड लगाने के बाद कोर्स पड़ता है, काफ़ी यूजफुल है। लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर एक बार एक्सप्लोर करें। चलिए पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे सीधा। अ, पहला क्वेश्चन है, which among the following is the common name of Pleurotus SP. इनमें से आपको बताना है कि इसमें, अ, प्लेरोटस एसपी का कॉमन नेम क्या है। Option A oyster mushroom, option B penny bun, option C is hen of the wood, option D shiitake mushroom. तो अगेन देखो बेटा, क्वेश्चन देख करके ही पता चल रहा है कि ऐसा तो है नहीं कि कोई गेस वर्क वाली चीज है, कोई जनरल फैक्ट नहीं है ये, ठीक है। एक होता है ना जनरल सी बातें होती हैं उसमें तुक्केबाजी लग जाती है। इसके अंदर तो ऐसा है कि मशरूम्स के बारे में पढ़ा हुआ है, मशरूम्स का टॉपिक कवर किया हुआ है, प्लेरोटस एसपी के बारे में पढ़ा हुआ है, तभी इसको आंसर कर सकते हो। What will be the right answer in this case, guys? The right answer is option A, oyster mushroom. Oyster mushroom जो है वो इसका सही जवाब है। प्लेरोटस एसपी का जो कॉमन नेम है that is oyster mushroom. Oyster mushroom के बारे में अगर हम बात करें तो टेम्परेट और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट्स में बेसिकली ये मिलता है और मशरूम की तरह बाकी काफ़ी सारे मशरूम्स की तरह ऑयस्टर मशरूम भी डेड एंड डिकेइंग जो ऑर्गेनिक डेब्रीज होती हैं, जो ऑर्गेनिक रिमेन्स होते हैं, ठीक है, जैसे, अ, वुडन लॉग्स हो गए, ओके, उसके अलावा जो सूखे हुए पेड़ हो जाते हैं डेजिडुअस फॉरेस्ट्स में या कॉनिफेरस फॉरेस्ट में, वहां पर आपको मिलता है। इसको आप आर्टिफिशियली भी इजीली कल्टीवेट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती उसके अंदर, ठीक है। ऑयस्टर मशरूम को सबसे ज्यादा पॉपुलर एडिबल मशरूम बोला जाता है बटन मशरूम्स के बाद, ठीक है। नंबर एक पे बटन मशरूम्स आते हैं और उसके बाद आपके ऑयस्टर मशरूम्स आते हैं ग्लोबली। और प्लेरोटस जेनस को बिलोंग करता है और फैमिली जो इसकी आ जाती है that is प्लेरोटस है, ओके। तो ये फैमिली और जेनस जो है वो भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। ये हर स्टेटमेंट के अंदर ना आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है, तो इनको अच्छे से याद रखिएगा। टेम्परेट और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में मिलते हैं, dead and decaying organic matter के ऊपर। बटन मशरूम के बाद दूसरे नंबर पर आते हैं पॉपुलैरिटी में और आपके, अ, प्लेरोटस जेनस को बिलोंग करते हैं एंड फैमिली है प्लेरोटस से।
चलिए सेकंड क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। Which among the following is called dhingri in India? इनमें से ढिंगरी किसको कहा जाता है इंडिया में? Which among the following is called dhingri in India? Option A is potato, B mango, C oyster mushroom, D cabbage, E none of the above. Again mushrooms के टॉपिक में से ही क्वेश्चन है and the right answer over here is again oyster mushroom. Oyster mushroom को इंडिया के अंदर काफी जगहों पर ढिंगरी के नाम से जाना जाता है। Next question, largest producer of mushrooms in the world कौन सा कंट्री है? Which among the following country is the largest producer of mushroom? Mushroom का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हिंदुस्तान भी इसके अंदर ऑप्शन में है, लेकिन वहां पर फालतू की देशभक्ति नहीं दिखानी है। कई बार बच्चे क्या करते हैं, ये बहुत सारे बच्चे करते हैं, तो आपने अल्टीमेटली ये चीज नहीं करनी है कि भाई जहां पर इंडिया का नाम देखा तो वहां पर लगाए आते हैं, तो वो सब चीजें मत करिएगा। यहाँ पर आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी चाइना। चाइना जो है सबसे ज्यादा मशरूम प्रोडक्शन करता है पूरी दुनिया के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर, जो फ्रेश मशरूम होते हैं, ठीक है, उसके अंदर एवरेज मॉइस्चर कंटेंट कितना होता है? Average moisture content fresh mushroom के अंदर कितना रहता है? Option A 40 to 50%, B 55 to 65%, C 65 to 75, D 85 to 95 and E is none of the above. Fresh mushrooms के अंदर एवरेज मॉइस्चर कंटेंट कितना होता है? The right answer in this case guys will be option D 85 to 95%, 85 से 95% का जो है एवरेज मॉइस्चर कंटेंट रहता है फ्रेश मशरूम्स के अंदर, याद रखेंगे अच्छे से। ओके, सो एडिबल मशरूम्स जो होते हैं हाई डिमांड में होते हैं, क्योंकि हम सब जानते हैं mushrooms are known for their medical benefits, जो भी उनके यूजेस होते हैं थेरेपीज के अंदर, ठीक है। न्यूट्रिशनली भी काफ़ी रिच होते हैं, विटामिन बी के अंदर रिच होते हैं। तो अगर विटामिन बी में मैं बात करूं स्पेसिफिकली नाइसिन और राइबोफ्लेविन के अंदर तो काफ़ी अच्छा कंटेंट इनका होता है। प्रोटीन लेवल भी काफ़ी अच्छा होता है। मॉइस्चर कंटेंट अगर आप देखोगे फ्रेश मशरूम्स में अराउंड 85 टू 90% का रहता है। 3% प्रोटीन होता है, 4% कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड्स होते हैं 0.3 टू 0.4%, 1% मिनरल्स एंड विटामिन्स भी इसके अंदर रहेंगे। तो ये थोड़ा सा न्यूट्रिशनल जो स्टेटस है ना, इसका थोड़ा सा ध्यान रखने की कोशिश कीजिएगा। रखने की कोशिश इसलिए करनी है इसको क्योंकि इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। काफ़ी सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं, इसको एंटी माइक्रोबियल कंसीडर किया जाता है, एंटी वायरल होता है, एंटी एचआईवी होता है, anti neoplastic, anti tumour, anti mutagenic, antioxidant, hyperglycaemic, hypotensive, anti inflammatory, okay. उसके बाद आपका हेपाटोप्रोटेक्टिव, हाइपो जो कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम होती है जिनको वहां पर इम्यूनिटी बिल्डअप करने में हेल्प करता है, एंटी एजिंग इसको कंसीडर किया जाता है, ठीक है। काफी अच्छा ये चेहरे के ऊपर ग्लो देता है, एजिंग इफेक्ट्स नहीं आने देता। आपने कई बार देखा होगा न्यूज के अंदर कि वो दिखा रहे होते हैं कंटिन्यूअसली कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी जी, वो मशरूम ज़रूर खाते हैं अपनी डाइट के अंदर, ठीक है। बहुत बार न्यूज़ में, अब पता नहीं ये सच है या नहीं है, बट अल्टीमेटली इसका इफेक्ट बहुत अच्छा होता है आपकी ओवरऑल हेल्थ के ऊपर। Okay, now the next question is what is the protein percentage on oyster mushroom. Oyster mushroom के अंदर प्रोटीन परसेंटेज कितनी रहती है? Option A five to ten percent, B three to four, C twenty five to thirty percent, D sixty to sixty five percent, E none of the above. Question क्या है कि ऑयस्टर मशरूम में कितनी प्रोटीन परसेंटेज है? तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब है that is option C twenty five to thirty percent, पच्चीस से तीस परसेंट जो है आपकी ऑयस्टर मशरूम के अंदर प्रोटीन की परसेंटेज रहती है। ओके, सो बाकी मशरूम्स के मुकाबले इसमें प्रोटीन परसेंटेज कंपैरेटिवली ज्यादा है, तो न्यूट्रिशनल वैल्यू काफी अच्छा है ऑयस्टर मशरूम का। पच्चीस से तीस प्रोटीन हो गया, ढाई percent fat, sugar seventeen to forty four percent, mycocellulose, okay. उसके बाद आपके इंपॉर्टेंट मिनरल्स आ गए जैसे कि पोटेशियम, फास्फोरस, कैल्शियम, सोडियम वगैरह, वो भी अच्छे कंटेंट में है। फॉलिक एसिड जो एनीमिया जैसी ट्रीटमेंट्स के अंदर हेल्प करता है, बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी के अंदर भी ये रिच होता है। ओके, उसके बाद जो नाइसिन की कंसंट्रेशन है वो बाकी वेजिटेबल्स के मुकाबले, नाइसिन जो which is a type of vitamin, बाकी के वेजिटेबल्स के मुकाबले दस गुना होती है ऑयस्टर मशरूम के अंदर नाइसिन की कंसंट्रेशन। नेक्स्ट आ जाओ जी, which among the following varieties of mushroom is non edible. आपको बताना है कि इनमें से कौन सी मशरूम की वैरायटी ऐसी है जो नॉन एडिबल है। Option A P ostreatus, B P sajor caju, C P florida, D P flabellatus and option E is P nidiformis. आपको बताना है कि इनमें से कौन सी वैरायटी जो है वो नॉन एडिबल है, जिसको खाया नहीं जा सकता। इस केस में जो आपका राइट आंसर है दोस्तों that is option E, nidiformis जो है वो आपकी एडिबल नहीं है। जितनी भी यहाँ पर आपको वेराइटीज दिख रही हैं वो ऑयस्टर की ही वेराइटीज है and all of them are edible. जो पी ओलेरियस एक तो वेराइटी होती है और एक पी नाइडिफॉर्मिस होती है, ये पॉइजनस है दोनों। ये ऑयस्टर मशरूम की ऐसी वेराइटीज है जो पॉइजनस है, तो ओलेरियस और नाइडिफॉर्मिस ये दोनों याद रखिएगा कि ये नॉन एडिबल है। सेवेंथ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। सेवेंथ क्वेश्चन कहता है कि जो एफ एस एस ए आई है इसकी स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से जो देसी घी होता है आपका उसमें कितना मिनिमम परसेंटेज ऑफ फैट होना चाहिए। एफ एस एस ए आई के हिसाब से देसी घी के अंदर कितना मिनिमम परसेंटेज ऑफ फैट होना चाहिए। Option A ninety, B forty eight, C ninety nine point five, D hundred, E none of the above. NABARD, F C I, I B P S A F O, बाकी के बैंक्स के जो फील्ड ऑफिसर के एग्जाम होते हैं, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर्स के जो एग्जाम होते हैं, हर एग्जाम के अंदर ही इस टाइप के क्वेश्चन वो पूछता है कि पर फैट परसेंटेज की कितना होना चाहिए एफ एस एस ए आई के हिसाब से, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा that will be ऑप्शन सी 99.5%। तो मिनिमम परसेंटेज ऑफ फैट देसी घी के अंदर कितना होना चाहिए? 99.5%। एट्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। एट्थ क्वेश्चन कहता है कि एफएसएसएआई के हिसाब से पनीर जो होता है आपका, उसमें कितने परसेंट से ज्यादा मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, ठीक है। 50% से कम फैट नहीं होना चाहिए ड्राई वेट बेसिस पे। ये आपको ऑलरेडी एक information, add on information question के अंदर गिवन है। ये अलग से भी वो पूछ सकता था कि फैट कितना होना चाहिए कम से कम ड्राई वेट बेसिस के ऊपर, ओके। और दूसरी चीज क्या है कि पनीर के अंदर कितना मॉइस्चर, कितना परसेंट से ज्यादा मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। 40 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 50 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 60 से ज्यादा, 70 से ज्यादा या 80 से ज्यादा। इस केस में आपका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन सी, 60% से ज्यादा आपका पनीर के अंदर मॉइस्चर नहीं होना चाहिए एज पर एफएसएसएआई, और 50% से कम फैट नहीं होना चाहिए ड्राई वेट बेसिस पे। तो पनीर की बात करें तो बेसिकली जो एसिड कोगुलेटेड मिल्क प्रोडक्ट इसको बोला जाता है एंड ज्यादातर बुफेलो मिल्क को यूज किया जाता है। लेकिन अगर आप इसमें बुफेलो और काउ मिल्क को मिक्स करें थ्री रेशियो वन में, तीन हिस्से बुफेलो मिल्क के और एक हिस्सा गाय के दूध का, तो उससे काफी अच्छा क्वालिटी ऑफ पनीर मिलता है, ठीक है जी। Best quality product is made from milk with five to six percent fat content, eight point five to nine percent S N F content. अगर ये आपकी स्पेसिफिकेशंस है दूध की तो आपको अच्छा क्वालिटी का मिल्क मिलेगा। और एफएसएसएआई क्या कहता है कि पनीर के अंदर 60% से ज्यादा मॉइस्चर नहीं होना चाहिए और 50% से कम फैट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कम से कम 50% फैट चाहिए अपने को और ज्यादा से ज्यादा 60% मॉइस्चर, उससे ज्यादा हुआ तो फिर वो एफएसएसएआई का रिजेक्टेड माल हो गया एक तरीके से। नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। Which among the following is absent in whey. Whey के अंदर इनमें से क्या एब्सेंट होता है? जो वे प्रोटीन वगैरह भी आप लेते हो ना, बेसिकली जो मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स से बनता है ये प्रोटीन, तो इसके अंदर क्या एब्सेंट रहता है? Option A lactose, B vitamin B, C protein, D all of the above and E is none of the above. The right answer guys here is option E none of the above. ये सब आपको वे प्रोटीन के अंदर मिलेंगे, लैक्टोस भी होगा, विटामिन बी भी होगा, प्रोटीन भी होगा, ओके। एंड बेसिकली ये जो वे होता है ये क्या होता है, जब आप दूध को पूरे तरीके से कोगुलेशन कर देते हो पनीर बनाने के टाइम पर, जितना आपका पनीर के लिए चाहिए, बाकी जो आपका लिक्विड बचता है ना, वो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं वे, ठीक है। जितना पनीर के लिए आपने निचोड़ लिया उसके बाद जो बचेगा उसको क्या बोलेंगे, वे बोलेंगे, ठीक है। और जनरली क्या होता है, घरों में तो हम इसको फेंक देते हैं, लेकिन ये काफी न्यूट्रिशियस होता है क्योंकि इसके अंदर लैक्टोस, विटामिन बी और प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। तो फर्दर फिर इसको कंपनीज वगैरह यूज करती हैं for making of whey protein, जो आप देखते हो ना, जो जिम वगैरह जाते हैं उनको पता होगा।
So this was it guys, these were the 9 quick questions that were to be done in this agriculture static lecture. इसी तरीके से स्टैटिक के और भी बहुत सारे वीडियोस डालता रहूंगा। एंड चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो वो कर लीजिएगा। कोई भी दिक्कत हो तो टेलीग्राम, Whatsapp या मेल के थ्रू आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए, will see you in soon guys, till then take care and bye.